नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन तमारा स्टेट बोर्ड, मैथेमाटिक्स चाप्ट नूबर त्री यद्सी फैंड ल्सीम, उसमें प्रेक्टिसेट इलवन फेक्टराइज दे फूलिंग नूबर्स इन्टू प्राइम्स अब यह कोशन सौल करने से पहले आप सभी कौन रोध है कि चैनल को सबस्क्राइब करें, लाइक शेर करें और अपने हैं दोस्तों में भी शेर करें और बिल आइकन प्रेस करें जिससे की आपको आने वाले वीडियो को निटिफिकेशन मिल चाहें अब HCF और LCM यह चाप्टर के जो बेसिक पॉइंट्स हैं, एक्जांपल के साथ इसके एक पहले मैंने 5 वीडियो की सिरीज ली है HCF LCM, क्लास 7 HCF LCM, पार्ट 1, पार्ट 2, ऐसे पार्ट 5 तक हैं, तो वो पहले आप देखिए, फिर उसके बाद यह जो प्रेक्टिस सेट है, वो आप साल करिए, अब इसमें क्या होता है, दिखे, प्राइम फैक्टर्स, फैक्टर्स और डिवाइजर्स, तो डिवाइजर्स क्या होता है, कि 32 को जिस किसी नंबर से डिवाइड होता है, वो उसका डिवाइजर हुआ, अब फैक्टर्स के क्या होता है, कि फैक्टर्स का multiplication करेंगे तो हमें 32 answer आता है तो 32 के हमें prime factors अगर यहाँ पे point करने हैं तो prime numbers सबसे पहले हमें यहाँ पे लिखने हैं कि suppose 2 सबसे smallest prime number 2 उसके बाद 3 आता है 5, 7, 11, 13 17, 19 यह आते हैं prime numbers जिस number को किसी भी number से 1 और वही number चोड़के किसी भी number से divide नहीं होता वो होते हैं prime numbers अब हमें सबसे पहले चेक करना है इस number को 2C divide होता है का तो इन में अभी 2, 3, 5 की और इले उनकी divisibility test है तो divisibility test से हमें पहले decide करना है कि divide होता है या नहीं होता है अगर होता है तो पिर divide करना है अब देखें 2 की divisibility test क्या है unit place में last digit अगर 0, 2, 4, 6 या 8 इन में से कोई है तो उसे 2 से divide होता है तो यहां पर 2 है तो 2 से इसे divide होता है 3 की होता है तो हम इसे 2 से डिवाइड कर सकते हैं तो 2 से डिवाइड करने के बाद 2 या 2, 3-2, 1, 2, 6, इसे 2 से 12 अब 16 को फिर 2 से डिवाइड करना है तो 2 8 से 16 फिर 8 को 2 से डिवाइड करना है 2 4 जा 8 फिर 4 को फिर 2 से डिवाइड होता है तो 2 2 से 4 और 2 को 2 से डिवाइड होता है तो 2 1 जा 2 जो 32 के था, तब और कम या इस तो प्रैम से की प्राम है इस रिए से आड़ 123455- इन दोए विस्का में लिखना है तूए टूए टूए और टूए अग्रा अगला नंबर जो है 3 से हमें चेक करना है 3 की डिविजिबिटी टेस्ट 5 प्लस 7 दो डिजिट के अडिशन 12 अब 12 को 3 से डिवाइड होता है तो इस नंबर को भी 3 से डिवाइड होगा तो हमें 3 से इसको डिवाइड करना है तो 3 वन जा 3 5 माइनस 3 2 रहेगा 27 3 9 जा 27 को 19 को दिए एक प्राइम नंबर है तो 19 को किसी और नंबर से डिवाइड होगा बन या 19 से होगा तो 19 से डिवाइड करना है 19 वन जा 19 तो 57 के जो फैक्टर्स हैं वो लिखना है 3 इन्टो 19 अब 23 के देखे 23 को सिर्फ एक ही नंबर से डिवाइड होता है मतलब 23 और 1 ये 2 23 से होगा प्राइम नंबर अगर हम कहें तो 23 को 23 यही प्राइम नंबर है जिससे उसे डिवाइड होगा क्योंकि 23 प्राइम नंबर है 2 से डिवाइड नहीं होता यहाँ पे 3 है फिर 3 से देखे 3 प्लस 2 5 5 को 3 से नहीं होता तो यहां पर इसे 3 से नहीं होगा 5 से भी नहीं होगा अब 5 तक ही चेक करना है क्योंकि 5 का स्कूर 25 आता है तो 25 से यह कम नंबर है तो 5 का स्कूर 25 5 तक ही हमें 5 तक के प्राइम नंबर से ही इसको चेक करना है अब 5 तक नहीं हुगा तो इसे किसी भी नम्बर सी Fox नहीं होगा, तो 23 का Factor 23 अक्रा, यही आएगा, इं टु बन हम लिखें तो ही जहलेगा, अगर नहीं लिखें तो इं चलेगा, क्योंकि इंटु बन हम कितने ही बार लिख सकते हैं तो कितने बार लिखना है तो नहीं लिखना है इन्टू 1 23 ही लिखना है कि अब कॉश्चन नमबर 4 देखे 150 150 इनट प्लेस में 0 है तो इसे टू से डिवाड होता है तो टू सेवन जा 15-14 वन रिवेंडर 10 25 जा 10 75 अब यहां पर इन्ट प्लेस में 5 आ गया तो 2 से नहीं होगा अब 3 से चेक करना है तो 7 प्लस 5 त्वैंड 1 22 को 3 से डिवाड होता है 3 2 जा 12 तो इसे हमें 3 से डिवाड करना है तो 3 2 sounds 6 7-6 1 remainder 3 5 15 25 देखे 2 से नहीं होता है तो 2 unit place में 5 है अब 3 से चेक करना है तो 5 plus 2 7 7 को भी 3 से नहीं होता तो यहाँ पे 3 से नहीं होगा 5 से unit place में 5 है तो इसे 5 से दिवाइड होगा तो 5 5 25 5 को 5 से होगा 5 उन्जा 5 तो 150 इसे कोल टो हमें लिखना है टू इन्टू 3 इन्टू 5 इन्टू 5 इन्टू 5 अब नेक्स्ट जो क्रेशन है क्रेशन नुम्बर 5 216 अब 216 के जो प्राइम पेक्टर से unit place में 6 है तो 2 से डिवाइड होगा 2 उन्जा 2 अब तो इसको 2 से डिवाइड नहीं होगा क्योंकि 2 से स्मालर है तो हम यहापे 0 लेकर 6 को निचलेना होता है तो यहापे 28 जा 16 तो 108 को फिर 2 से डिवाइड होगा unit place में 2 है तो 2 5 जा 10, 2 4 जा 8 फिर 2 से डिवाइड होगा 2 2 जा 4, 2 7 जा 14 अब 27 को 3 से होगा 3 जा 3, 3 9 जा 27 फिर 9 को 3 से होगा 3, 3 जा 9 फिर 3 को 1 से डिवाइड होगा तो 216 is equal to हम लिखना है 2 2 2 3 times 2 into 2 into 3 3 times तो 3 into 3 into 3 question number 6 है 208 अब 2 से डिवाइड होगा 2 1 जा 2, 2 0 जा 0, 2 4 जा 8 फिर 2 से डिवाइड करना है 2 5 जा 10, 2 2 जा 4 फिर यहापे unit place में 2 है तो 2 से डिवाइड होगा 2 2 जा 4, 5-4 1, 12, 2 6 जा 12 अब 26 को भी 2 से डिवाइड होगा क्योंकि unit place में 6 है तो 2 1 जा 2, 2 3 जा 6, 13 यह प्राइम तो हमें 2, 3, 5, 7, 11, 13 इन सभी से चेक करने की जरूत नहीं है क्योंकि हमें पता है 13 प्राइम नमबर है तो इसे 13 से ही डिवाइड होने वाला है इन नमबर से तो नहीं होगा तो directly आप 13 बंजा 13 यहां पे लिख सकता है तो 208 is equal to हमें लिखना है 2 2 2 2 2 2 4 ताइम और इन्टो 13 नेक्स्ट देखिए question 765 अब यहां पे unit place में 5 है तो 5 से डिवाइड होने वाला है लेकिन उसके पहले हमें 2 और 3 से चेक करना है तो 2 से unit place में 5 है तो 2 से नहीं होगा फिर 3 से चेक करना है 7 प्लस 6 13 प्लस 5 13 प्लस 5 होता है 18 18 को 3 से डिवाइड होता है इसका मतलब 765 को भी 3 से डिवाइड होगा तो हमें यहां पे पहले 3 से डिवाइड करना है तो जो भी प्राइम नुमर से हैं वह आप स्रीली ले सकते हैं 2357 ऐसे डू से नहीं हो रहा है तो 3 से त्री से नहीं हो रहा थे 5 से करिए अब 3 से 3 टूजा 6 7-6, 1, 16 होगा 3, 5, 15 16-15, 1, 3, 5, 15 अब और 2 से नहीं होगा यहां पे तो 3 से 5 प्लस 5, 10 प्लस 2, 12 12 को 3 से डिवाइड होता है तो इस नुमर को भी 3 से होगा तो 3, 8 से 24 25-24, 1, 3, 5, 15 अब 8 प्लस 5, 13 13 को 3 से नहीं होता त्री के टेबल में 13 नहीं आता तो फिर उसके आगे 5 से 5 से डिवाइड करना है तो 5 वन्जा 5, 8-5, 3 तो यहां पे 5, 54 वन्जा 35, 17 होगा तो यहां पे 17 को 17 से डिवाइड होगा क्योंकि 17 प्राइम नुमर है तो 17 वन्जा 17 तो हमें अंसर लिखना है 765 is equal to 3 into 3 into 5 into 17 नेक्स्ट कोशन देखे 342 अब 342 इनेट प्लेस में 2 है तो 2 से डिवाइड होगा 2 वन्जा 2, 3-2, 1, 3-7 जा 14, 2-1 जा 2 अब इनेट प्लेस में 1 आ गया तो 2 से नहीं होगा अब चेक करना है आमें 3 से तो 7 plus 1 plus 1, 8 plus 1, 9 तो 3 से होता है तो इसे 3 से डिवाइड करना है तो 3-5 जा 15, 17-15, 2, 21, 3-7 जा 21 अब 5 plus 7, फिर 12, 12 को 3 से डिवाइड होता है तो इसे आमें 3 से डिवाइड करना है तो 3 जा 3, 5-3, 2, 3, 9 जा 27 अब 19 ये प्राइम नमबर है तो 19 को 19 से डिवाइड होगा 19 जा 19, तो 342 इस इकोल तो हमें लिकना है 2 x 3 x 2, 3 x 19 next नमबर है 377 अब 377 उनिट प्रेस में 7 है तो 2 से नहीं होगा अब 3 से चेकरना है तो 7 प्लस 7, 14 प्लस 3 तो 14 प्लस 3 होगा 17, 17 को 3 से डिवाइड नहीं होता तो इस नमबर को 3 से डिवाइड नहीं होगा 3 5 ώ 5स अ फिप्टेन, 3 6 जे 18 तो 3 से नहीं होता आप 5 से इनुट प्लेस में 5 है तो 5 से भी नहीं होगा अब हमें 7 से चेक करना है то 7 से हमें डिवाइड करके ही चेक करना है 3 7 is the 28 वर्जा 28 7 5 is the 35 तो 35 मैंने के बाद 227 रहेगा 7 के टेबल में 27 नहीं आता तो इसे हमें 7 से भी नहीं डिवाइड होता अब 11 से चेक करना है 11 के लिए 7 प्लस 3 इनके अडिशन करनी है यह होगा 10 10 से हमें 7 माइनस करना है तो यह वह 3 तो 3 0 नहीं है और 11 के टेबल में भी नहीं है तो इसे 11 से डिवाइट नहीं होता तो 11 की डिविजबल टेस्ट और एक बार मैं आपको बता दू कि alternate digit लेना है उनके अडिशन करना है और जो remaining है उनके अडिशन करना है तो remaining यह किये तो वो हमने लिया है और जो दोनों सम आगे उनका हमें difference लेना है अगर उस difference को 11 से डिवाइट होता है या difference 0 आता है तो इस number को 11 से डिवाइट होता है तो नहीं होता है उसके बाद हमें 13 से डिवाइट करके ही चेक करना है तो 13 13 से डिवाइट करना है 13,3 जा 39 तो यह ज़्यादा होगा 13,2,26 26 को हमें यहाँ पर सब्टेट करना है तो यहाँ पर होगा 1 यहाँ पर होगा 1 और यहाँ पर 7 तो 13,9 जा 117 तो यहाँ पर 13 से डिवाइट होता है तो 13 से डिवाइट करना है 13,2,26 और 13 9 जा 117 तो 29 आ गया अब 29 यह प्राइम नमबर है तो 29 को 29 से डिवाइट होगा तो यहाँ पर 29 वज़ा 29 तो हमें लिखना है 377 into sorry 377 is equal to 13 into 29 next number है 559 अब 559 को हम अगर जैसे हमने पिछली question में देखा था उसी सब से अगर divide करें तो इसे भी 13 से divide होता है किसी भी prime number से आप चेक करके देखिए फिर 13 तक आजाए फिर 13 से divide करिए 13 4 जा 52 52 5 माइनस 2 3 यहाँ पर 0 13 4 जा 52 3 रहा 39 13 3 जा 49 तो 43 यह एक prime number है तो आप चेक करके देख सकता है कि 2 से 3 से 7 से 11 से divide करके किसी भी number से divide नहीं होगा हमें इसे 7 तक 7 तक के prime number से divide करना है तो नहीं होता तो यह 43 prime number है तो 43 को 43 से divide होगा 43 जा 43 तो 559 को हमें लिखना है 39 into 43 तो इसी वीडियो में इतना ही दोस्तों आप प्रेक्टिसेट 11 हो चुका है 11 के बाद प्रेक्टिसेट 12 के जो questions है वो हम आगले वीडियो में लेंगे आप सुभी को फिर से अंडरोध है कि HCF LCM की जो series हमने लिए है सिर्फ questions और concept की वो आप पहले देखें फिर यह वीडियो प्रेक्टिसेट 12 के